मम्मी, आप सुबह सुबह कहाँ जा रही हो?
बैंक। तुझे तो पता है ना, बैंक वालों ने पिछले दो महीनों से मेरी pension जारी नहीं की है। बिना pension कैसे चलेगा? जाकर देखती हूँ क्या प्रॉब्लम है।
मम्मी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं ठीक कह रही हूँ मम्मी, आइए बैठिए। मम्मी, pension की शिकायतों के लिए अब किसी को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है।
वही तो पूछ रही हूँ, जाए बगैर काम कैसे चलेगा? जानती है ना, घर का सारा खर्चा pension से चलता है।
जानती हूँ, लेकिन शायद आप नहीं जानती। Pension डिपार्टमेंट ने CPENGRAMS पोर्टल विकसित किया है, यानी कि Centralised Pension Grievance Redress and Monitoring System. इसके ज़रिए Pensioners की शिकायतें online की जा सकती हैं।
तू क्या कह रही है? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
सब समझ आ जाएगा, आप बस आराम से बैठिए। मम्मी, pension और pension भोगी कल्याण विभाग CPENGRAMS पोर्टल के माध्यम से pension से संबंधित विभिन्न प्रकार की शिकायतों के समाधान के लिए एक मंच प्रदान करता है। CPENGRAMS एक online शिकायत रजिस्ट्रेशन समाधान पोर्टल है, जहां pension भोगी केंद्र सरकार से लगभग तमाम विभाग में अपनी pension संबंधित शिकायतें दर्ज करा सकते हैं।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा है। और बता ना इसके बारे में।
मम्मी, इसकी गुणवत्ता को बेहतर बनाने के लिए समय समय पर काम किया जा रहा है। थर्ड पार्टी विश्लेषण भी कराया गया, साथ ही निवारण प्रक्रिया के साथ फीडबैक का विश्लेषण भी किया गया। फीडबैक के बाद जो भी इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत होती है, किए जाते हैं। विभिन्न हितधारकों की पहचान करके और बैंक के साथ बैठक कर शिकायतों के मूल कारणों को सुधारने के लिए भी काम किया जा रहा है। सबका मकसद pension, Family Pension शुरू करने में देरी, pension क्रेडिट में परेशानी आदि हर शिकायत को दूर करने का प्रयास करना है।
सच में? इससे तो हम pension प्राप्त करने वालों की सारी समस्याएं हल हो जाएंगी। अच्छा, ये बता, इसमें हम pension भोगी अपनी शिकायतें किन तरीकों से कर सकते हैं?
वही तो बताने जा रही हूँ, online। Pension भोगी, पारिवारिक pension भोगी अपनी शिकायतें सीधा CPENGRAMS पोर्टल पर दर्ज कर सकते हैं। वह अपनी शिकायतों का स्टेटस ट्रैक भी कर सकते हैं।
अच्छा,
CPENGRAMS पोर्टल तमाम Pensioners की शिकायतों के लिए ही है। ये लो, मैंने pgportal.gov.in टाइप करके Centralised Pension Grievances Redress and Monitoring System यानी कि CPENGRAMS की website खोल ली। अब इस पर Pensioners अपनी शिकायतें जमा कर सकते हैं, रिमाइंडर्स भी भेज सकते हैं, अपनी शिकायतों का स्टेटस भी जान सकते हैं। और आपको पता है, सबसे अच्छी बात यह है कि ये 24 घंटे उपलब्ध है।
ये तो बहुत अच्छा है। ये तो बता, इसमें शिकायत कौन दर्ज करा सकता है?
Pensioner या अन्य कोई व्यक्ति Pensioners के बिहाफ पर शिकायत दर्ज करा सकता है। Pensioners एसोसिएशन भी यहाँ अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। Delay, incorrect payment, pension, gratuity, retirement benefit, revision of pension, किसी भी तरीके की शिकायत यहाँ दर्ज कराई जा सकती है। बस आपको अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए लॉग योर ग्रीवेंस पे क्लिक करना होगा।
फिर तो मैं इसी पे अपनी शिकायत दर्ज कराती हूँ। तू ज़रा मेरी मदद कर।
मदद नहीं मम्मी, मैं कर देती हूँ। ये देखो, आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो गया। अब आपको pension से संबंधित जितनी भी शिकायत है यहाँ दर्ज करानी है। इस फॉर्म में pension धारक को अपने से संबंधित जानकारी भी भरनी है, जैसे कि नाम, PPO number, retirement year, address, mobile number, type of retirement. Pension से संबंधित किसी भी तरीके की फोटो या डॉक्यूमेंट भी अटैच कर सकते हैं। ये मैंने आपकी डॉक्यूमेंट्स अटैच कर दिए। इसके बाद बस आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। लो, आ गया। अब देखो, ये ग्रीवेंस नंबर आपको संभाल कर रखना है। हुँ? मैंने आपकी शिकायत Online भेज दी।
वेरी गुड, पर हम अपना स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं?
अब इस ग्रीवेंस नंबर से आप इसी पोर्टल पर व्यू योर ग्रीवेंस के ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी शिकायत का स्टेटस चेक कर सकते हैं। एक दो दिन में आप चेक कर लेना कि आपकी शिकायत का क्या स्टेटस है।
अरे वर्षा तुम आओ आओ अंदर आओ।
तुझे पता है नीलम, pension से संबंधित शिकायत करने के लिए हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। CPENGRAMS पोर्टल है जिसके माध्यम से हम अपनी शिकायत घर बैठे Online भेज सकते हैं। तुम दोनों हंस क्यों रही हो? मैं मजाक नहीं कर रही हूँ, सच कह रही हूँ। विश्वास नहीं हो रहा है? तुम्हारे हाथ में लैपटॉप है, खुद ही देख लो।
आंटी, आप खुद ही देख लो हम इतनी देर से क्या कर रहे हैं। देखिए।
ओ <laughs> ये तो कमाल हो गया। मतलब तुम्हें पहले से पता था, तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? इतने दिन से मैं ऐसे ही pension कम आने के कारण परेशान थी।
अरे मुझे कहाँ पता था, मुझे तो मीनू ने बताया अभी, और मैंने तो अपनी शिकायत दर्ज भी करा ली। अच्छा मीनू, ये बता, हम अपनी शिकायत डाक और Email से भी करवा सकते हैं?
हाँ मम्मी, हम अपनी शिकायतें डाक, कुरियर, बाय हैंड और Email के जरिए भी भेज सकते हैं। इसके लिए हमें CPENGRAMS पोर्टल पर रजिस्टर करना होगा और अपनी शिकायतों को स्कैन करके पोर्टल पर अपलोड करना होगा। Pension भोगी और पारिवारिक pension भोगी को एक एसएमएस प्राप्त होगा। यदि उन्होंने अपना मोबाइल नंबर दिया होगा तो उन्हें एक एक्नॉलेजमेंट भी जारी किया जाएगा।
क्या अपनी शिकायतें दर्ज कराने का कोई और भी तरीका है?
हाँ आंटी, है ना।
Call centre और toll free number one eight zero zero one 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 nine six zero के साथ एक कमिटेड call centre का उद्घाटन भी किया गया है, जो pension भोगी डिजिटल माध्यम का उपयोग और अपनी शिकायतें लिखने में असमर्थ है, वो इस Toll free number और call centre के माध्यम से अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है।
इसके तो बहुत सुखद परिणाम आ रहे होंगे।
हाँ मम्मी, 2016 में 42 दिनों में लगभग 27,978 शिकायतों का निपटारा किया गया। 2018 में 33 दिनों के अंदर उनतालीस हज़ार अठहत्तर शिकायतों का समाधान कर दिया गया। CPENGRAMS की सफलता का ही परिणाम है कि शिकायतों के समाधान की समय सीमा पहले के मुकाबले कम होती जा रही है।
मतलब हमारी शिकायतों का बहुत जल्द समाधान हो रहा है।
हाँ, लेकिन pension भोगी को भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। वो ना अपनी शिकायतें अलग अलग माध्यम से भेज देते हैं, जिसका परिणाम ये होता है कि उनका पंजीकरण कई बार हो जाता है। ऐसे में शिकायत को सुलझाने में दिक्कत हो जाती है। हमें चाहिए कि हम अपनी शिकायत एक ही बार पंजीकरण कराकर करें।
बस तो मेरी बेटी, मेरी भी शिकायत दर्ज करा दे। तेरी मम्मी की pension आ नहीं रही है और मेरी कम आ रही है।
कर देती हूँ आंटी, लेकिन आप दोनों को दो काम करने होंगे।
हाँ हाँ बोलो बेटी, कौन से दो काम?
एक तो आपको मुझे पार्टी देनी होगी और दूसरा आपको अवेयर होना होगा, ताकि आप pension एवं pension भोगी कल्याण विभाग द्वारा शुरू की जा रही नई पहलों के बारे में जान सकें।
हाँ हाँ, अब हम आगे से तुझे परेशान नहीं करेंगे। अच्छा, ये बता, CPENGRAMS में pension भोगियों की शिकायतों का समाधान करने में बड़ी मुश्किल आती होगी ना? कई चुनौतियाँ आ रही होंगी सामने।
हाँ मम्मी, CPENGRAMS के लिए कुछ बाधाएं और चुनौतियां तो है ही। जो मामले लंबित हैं उनके लिए नीतिगत निर्णय लेकर संबंधित विभाग संगठन को भेज दिया गया। कोर्ट में लंबित पड़े मामले या किसी भी तरीके की शिकायतों को सुलझाने का हर संबंध प्रयास किया जा रहा है। CPENGRAMS का मकसद pension भोगियों की हर शिकायत का जल्द से जल्द समाधान करना है।
वाह, आज जो जानकारी हमें मिली है वो कभी नहीं मिली।
आंटी और मम्मी, एक बात और बता देती हूँ, pension अदालतों के माध्यम से भी आपकी समस्याओं का समाधान किया जा रहा है।
वो तो हम जानते हैं, पर अब हम अपनी शिकायतों का निवारण CPENGRAMSPORTAL के माध्यम से करेंगे। <laughs>
अरे तुम दोनों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लाए हूँ वर्षा और नीलम। अब हमें pension संबंधी शिकायतों के लिए बैंक और pension ऑफिस चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे।
हम्म?
हम CPENGRAMSPORTAL पर ही अपनी शिकायतें online रजिस्टर करा सकते हैं।
हम CPENGRAMSPORTAL पर ही अपनी शिकायतें online रजिस्टर करा सकते हैं। <laughs>